आज हम बनाने जा रहे हैं mithe makhane। हम mithe makhane गुड़ से बनाएँगे। आइए चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। ये हमने एक कप मखाना ले लिया है, इसको डाल देंगे हम इसमें। एक कप और लिया है, ये भी डाल देंगे हम इसमें। एक कप और लिया है, ये भी डाल देंगे हम इसमें। ये हमने तीन कप मखाना लिया है, वज़न के हिसाब से 113 ग्राम है। और ये हमने एक कप गुड़ लिया है, इसको हम साइड में रख देंगे। गुड़ मैंने एक कप और लिया है, इसको भी हम इसी में डाल देंगे। ये हमने दो कप गुड़ लिया है, वज़न के हिसाब से ये 400 ग्राम है। अब चलिए हम सबसे पहले मखाने को रोस्ट कर लेते हैं। मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें सबसे पहले हम घी डाल देंगे, एक चम्मच। कढ़ाई मैंने पहले से ही रख दी थी गर्म होने के लिए, इसलिए घी मैंने डाला था तो पिघल गया। अब ये मखाने डाल देंगे हम। मखाना हम हल्का रोस्ट कर लेंगे अब। जब तक ये कुरकुरा ना हो जाए तब तक हम इसको ऐसे चलाते रहेंगे। फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। mithe makhane खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप गुड़ की जगह चीनी से ही बना सकते हैं, पर गुड़ खाने में काफ़ी हेल्दी होता है। आप ठंड में जब भी बनाएं तो गुड़ से बनाएं mithe makhane। मखाने घुटनों के दर्द के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और काफ़ी हेल्दी भी होता है। ये देखिए मखाने हमारे भुन के तैयार हो गए हैं। मखाने एकदम कुरकुरे हो गए हैं, ये अच्छे से फूट रहे हैं। मखाने हम थाली में निकाल लेंगे। अब हम गुड़ की चाशनी बना लेंगे। सबसे पहले हम एक चम्मच घी डाल देंगे। ये हमने जो गुड़ लिया था दो कप, इसको डाल देंगे हम इसमें। अब इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। फ्लेम को हमने कम ही रखा है, फ्लेम को हमें एकदम कम ही रखना है। आप सबको अगर हमारी आज की recipe पसंद आए तो लाइक करें, subscribe kariye। अगर ना पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। हमारा गुड़ पिघल गया है अच्छे से। गुड़ को हम पानी में डाल के चेक कर लेंगे कि चाशनी तैयार हो गई है या नहीं। पहले हम थोड़ा सा डाल लेंगे इसमें। फ्लेम को हम कम ही रखे रहेंगे, नहीं तो ये जलने लगेगा नीचे से। अभी ये ऐसे हिच रहा है, अभी हमारी चाशनी पकी नहीं है। थोड़ा सा और पका लेंगे हम गुड़ को। हम एक बार चाशनी को देख लेंगे और पानी में डाल के। चाशनी हमारी हो गई है, ये अच्छे से टूट रहा है, खिंच नहीं रहा है, मतलब हमारी चाशनी रेडी हो गई है। अब हम इसमें ये तिल डाल देंगे और ये हमने एक चम्मच सोंठ लिया है, ये भी डाल देंगे और हम चला देंगे अच्छे से। और ये हमने जो मखाना लिया था ये भी डाल देंगे इसी में और अच्छे से मिला देंगे मखाने को गुड़ में। अच्छे से हमें मिला देना है मखाने को। हमें फ्लेम को बंद नहीं रखना है, कम ही रखना है और इसको कंटिन्यू चलाते रहना है।
ये देखिए, मखाना अच्छे से कोट हो गया है गुड़ से। अब हम इसको एक थाली में निकाल लेंगे। अब इसी थाली में हम मखाने को निकाल लेंगे। जब ये हल्का गर्म रहे तो हम इसको अलग अलग कर लेंगे, नहीं तो ये एक ही में चिपक जाएगा तो ये निकलेगा नहीं। आप चाहे दूसरी प्लेट ले लें, उसमें निकाल निकाल के रख दें। हम एक प्लेट ले लेंगे, मखाने को हम अलग अलग करके ऐसे रख देंगे ताकि मखाना एक ही में चिपके नहीं। कि हमारा मखाना बनके तैयार हो गया है। ये काफ़ी क्रिस्पी है। ये देखिए, इसकी आवाज़ से पता चल रहा होगा आपको। ये देखिए, मीठा मखाना बनके तैयार हो गया है। ये खाने में काफ़ी टेस्टी है और काफ़ी कुरकुरा भी है। मैंने इसमें सिर्फ सौंठ डाला है और तिल डाला है। आप चाहें तो इसमें काला नमक डाल सकते हैं। मैंने फास्ट के लिए बनाया है। अगर आप नॉर्मल बनाना चाहते हैं पर डे खाने के लिए, हमेशा खाने के लिए, तो आप इसमें काला नमक डाल सकते हैं। एक बार आप सब भी ट्राई करिए बना के, खाने में ये काफ़ी टेस्टी है। अगर आप सबको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अगर recipe पसंद आए तो comment box में ज़रूर बताएं कैसी बनी है। ऐसी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आप सबको नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.